हलो गरीज मैं खुश्य रूब का स्वागत करती हूँ है जी नियूज में आज हम लोग आपको एक ऐसे बुज़र्ग के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी अनिवर्स्ट्री मनाई है 67 और उसके बाद ये जो अनिवर्स्ट्री मनी है जिस तरीके से उन्होंने मनाई है इसके बारे में जानके आप काफी ज़दा इमोशनल हो जाएंगे क्योंकि हर जगा पर इनके बारे में चर्चा चल रही है सोशल मीडिया पर इनकी फोटो काफी तेजी से वाइडल हो रही है ये कही ना कहीं करोना वाइरस से जुड़ी हुई एक ऐसा मामला है जो कि आपको भी काफी ज़दा भावु कर देगा चलिए जानते हैं इसके उपर नज़र डालते हैं मेरे साथ बने रही है नियू यूर्क एमबिसी ने एक बॉब नाम के एक सक्ष की फोटो शेर की है उनकी 67 अभी एनिवर्सरी थी और उस दुरान जो उनकी बीवी है उनकी बीवी हॉस्पिटल में है क्योंकि वो करोना वाइरस से जूज रही है और उनको एक अलग कमरे में रखा गया है क्योंके संपर्क में भी कोई ना आए जैसे कि आप लोग को पता है कि करोना वाइरस का फिस अलग घातक हुआ हुआ है और उसी के साथ साथ लोग अगर किसी को भी करोना वाइरस है तो रैबिट एक ऐसी टीम बनाई गयी है जो कि आती है और करोना वाइरस के मरीज को अमुलन्स पर बिठा के लेके जाती है और फिर उसके दौरान ही वहाँ पर हॉस्पिल में एक अलग कमरे में उनको रखा जाता है उनके ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पर भी उनके ट्रीटमेंट के लिए इनकी बीवी को रखा गया है और उनकी बीवी काफिजा बिमार है पर उन्होंने इतने बड़े संकट के साथ उन्होंने अपनी अनवर्स्ट्री को मनाया वो जिस कमरे में थी उस कमरे के बाहर एक विंडो थी विंडो में वो खड़े हुए बैलूस लेके और उनके हाथ में एक बोर था उन्होंने बोर के उपर ये चीज़ लिखा था कि मैं 67 साल से मैं तुम्हें प्यार कर रहा हूँ और मैं आगे भी तुम्हें प्यार करता रह हो भी है तो गैज संकट तो है पर उसी के साथ साथ अपने अपनों को खो रही है हमें मिल के इसका सामना करना पड़ेगा अपने आपको सेफ रखिए हैंड वाश कीजिए जादा से जादा और अगर बाहर जा रहे हैं तो मास्क पहन के जाईए यह जाने के लिए आप थोड नमस्कार